हाई गुडीवनिंग नमस्ते सस्रेकार आज मैं तुसी एक ग्रेवी दिखा लगी हाँ ओ ग्रेवी ना तुसी काफी चीजा उड़ी विच पा सकते हो और एक ग्रेवी में तुसी लोग की मुसलम हूं दिखावागी पर जदो तुसी एक ग्रेवी बनाओगे मैं जड़ी दस आज आज अज एधी विच तुसी कौलिट फिल्ट गों नमक पाके बॉल कर लोग और फिल कौलिट फिल्ट अज ग्रेवी दिच पासका देयो पनीर बना सकते हो और की कहंते है मुञडर अलू भीका सकतion चिकन बना सकते हो butter बाटर चिकन वस्ते एबसल्यूटली यम्मी एड रेस्पी तुसी कदू जो बंदे नहीं खान दे डिश एक्चुली मेरी कारकिटी पटी होई सी ते लोगानू बड़ी अच्छी लगी हून मैं जीटा प्रेजेंटेशन वी दसांगी एड खान दा तरिका भी डिफरेंट हो टे एड ग्रेवी तुसे किसे चीज वी पासने हो बेंगना ऊपर नू अलू गोबी नुन मिकाइ और सोो ऑस वी दसांगी जीघ में त sürसे पाल ओ डेए। ते एक ग्रेवी ना तुसी जेडी भी डिश बनाओगे जो आज मैं तो अनुदा से यम्मी होई रहा है यह मेरा चैलेंज हुँँ देख दियां एन्नों किंज करना हुँँ मैं आज देवस्ते चार प्याज ले रही हैं बिल्कुल मोटा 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 कोई हो नहीं ठीक है एन्जी तुसी टमाटर लंबे लंबे पतले पतले ठीक है हुँँ अद्रक अद्रक नुवी तुसे की करो मोटा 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 ठीक है ना मैं एन्जी हुँँ तोन्हों सारियां कटके दस्तियां तो उधा तब देखो हुँँ मैं सारा कर्दी अभी आब देखिए इस इसमें मोटा मोटा प्याज कटा हुआ, मोटा मोटा टा माटर कटा हुआ, थोड़े से लस्सन, थोड़ा सा अद्रक, थोड़ा सा हारिमेच, that's all, प्याज, मोटा मोटा साब कुछ ऐसा साबूत, अब मैं क्या करूंगी, गैस ओन करूंगी, जब भी कड़ाई गरम हो जाती है, तब भी थोड़ा सा ओल डालें, बिल्कुल थोड़ा सा चाहिए, फिर बात में देखेगी, चाहिए होगा तो, मैंने त्याद किया, प्याज डाल दिये, तो इसके बात में चामाचा डाल दिये, जब कुछ डाल दिये, फोड़ा सा अद्रख, और थोड़ा सी हर्मी, मैंने सब कुछ इसी में डाल दिया, इसके फोड़ा सा ना, बुनोगी इसको तब तक बुने दिए त्री पोट हो जाएगा थोड़े से चांश प्रांश हो जाएगे तब तक अच्छी तरह भूने जबी आप बुन रहे हो और आपका काम जल्डी हो इसके लिए क्या करते हैं इसका काम जल्डी हो थोड़ा सा नमक डाल देगे पहले खोड़ा सा नमक डाल देगे ताक यह जल्डी आप जल्डी आपके जल्डी आप जाएगे जब तक हमारा साइटसे में मैं वहले लौकी काज बताऊंगी और कभी भी लोकी को फाइन ओर करने के लिए आपका हाग काने से नारम हो तो हो बिल्कुल सॉफ्ट है इसके लिए अभी ये डिश के लिए हमको चाहिए लोकी लोकी के लिए लोकी के लिए हम बीच वाला पाट लेंगे तोड़े से मोटे लेंगे क्योंकि जब ये बॉइल होंगे थोड़े से नारम पढ़ जाएंगे इसका करने का क्या तरीक है आफ कद्दू को पहले राउंड काट लिया इसके बाद आप इसका छिल्का निगार लो और इसको तो मैंने इसको ऐसे बना लिये हैं राउंड सर्कल के तकोर वैसे आप तो मालूम है हमारा पाइनीर फुट चैनल के कौन है संजीव कपूर जी उन्होंने ही बताया कि जो भी आपके रेस्पीज हैं उसे सिक्रेट मत रखिए आप इसे डिस्क्लोस कीजिए और लेट दा होल वर्ल रो और आज कोई भी रेस्पी डों तिंक सो एक्सपीरियंस ब्लादे उनके तो चैनल ही बन दे तो थैंक यू संजीव कपूर जी एंड ओल दे शेफ्स आप अप्रिशिएट ओल चैनल ममी का मैजिक एवरीबड़ी अभी हमने क्या किया इसमें पानी को गरम कर लिया है मैं पेले रख दिया था पानी गरम करने के और देखो इसको आप देरे देरे इसमें सब्मर्ट कर दू यह थोड़े से सॉफ्ट होंगे तो आप क्या थोड़ा सा नमक भी डाल दो तो कि ठादू थोड़ा से टेस्ट अच्छा आजाए और साइज में देखिए मेरा मसाला मेने आपको क्या काता था थी फोगा तो इसे स्टॉप्ट है संजीत कपुजी यह रेली ग्रेट थैंक्यू आप इसको अभी एक्री वोस फॉफ्ट हो गया ना आप इसको भी ठंडा करिये और मिक्सी में इसको पीस लेना है बस चीकिए रहा हुआ है यह जो मैं आपको मिक्षर बता रही हूं यह आपको अपने स्नैक्स पाटी में भी ऊपने स्नाक्स की तहां अब दिखा सकते किसी को भी खिला सकते है इवनिग स्नाक्स की तरह और इसमिक्सिर के लिए आपको क्या चाहिए पयाच हरी मिर्च पनीर हुम थोड़ा सस पानियर लेगे और इसमें क्या कर सकते है, आलू ले सकते हो, अगर आलू नहीं टाल रहे हो तो आप क्या कर सकते हैं, थोड़ा सन डाल लो कुकिन क्या है, आपका जैसे mix and match है, बस दो कमच्ँ, फूरी सी लालमिरिश फीक जोड़ा को बताती हो और इसमें मैंगो पौडर विधा सकते हैं तो इसमें आप मैंगो को बी थोड़ा सा टैंगि मैंगो पौडर अनार दाना घृब सा नमक डाले पहला अखाला है लिए छहद जाय हैं अच्छी तब नहीं है अगर आपके पास बेसं भी नहीं है थोड इसको आसे मिक्स करने की कांसिस्टेंसी के लिए थोड़ा सा मैं टेस्ट करती हूं इसमें नमक चाहिए था तो नमक शमक डाले हूं नमक शमक नमक शमक डाले देते हैं ठीक नमक रनवीर ब्राम संजीव कपूर जी सबी मम्मी का मैजिक में भी प्रेजेंटेशन बहुत सुंदर और बचों को कितना इंट्रेस्टिंग यह आप किसी चीज में भी बड़ी शिमला में बड़ी बड़ी मिर्चें किसी में भी भरके जैसे कैप्सिकम है जो मैं सबजी दिखाने वाली हूं उसमें फिल हाल मैं आप पता चलेगा थोड़ा ओर टैंगी अगर आप इससे स्नैक्स की तरह सर्व कर रहे हैं और टैंगी चाहिए तो आपके आपके दर थोड़ा साम चूर इंक्रीज करतें ठीक है तो मैं आपको एक मिर्च का भी दिखाती हूं दो मिर्च को अब फिर से खाके देखती हूं बार- जो करेक्ट नमक होगा तो आपके डिश ओटर में अच्छा होगा तो जैसे मैं रही थी एक डिश तो में लोकी की बनाई रही हूं आप क्या कर सकते हूं इविन स्नैक्स के लिए यही मसाले को लेके यह मिर्ची को देखते हूं बड़ी मिर्ची ओ बेसन में करे ने आलू मे अब इसको भर देंगे ऐसे भर के बेसन के पकोड़ेया बना सकते हैं तो पनीर का डिश हो गया अभी एक और शिम्ला मिर्च का बताती हूं आपको तो एक ही डिश में आप काफी कुछ कर सकते हूं अब देखो मैंने शिम्ला मिर्च लिया बहुत मोटा भी नीलो क्यों को अब आप क्या करो इसका स्लिट पहानी काहने तो और इसमें क्या करो इसको देखो इसी में रखके हैं इसी को अच्छी तरह भर तो आप इसे इवनिंग टी स्नैक्स आपके गेस्ट के लिए कोई आता है तो यह बहुत ही अच्छा इजी बना की भी रख लो और शिम्ला में बहुत ही अच्छा लगेगा जो करके दिखाते हैं मैं तो सबजी बना रही हूं उसी की साथ साथ अपको सनैक्स के जैसे भी हो सकता है शिम्ला मिच में से मिक्स चगा लो आलू में बना लो कितना प्यार है हम आपनी सबजी की तरफ चलते हैं तो अब देखो यह पाफी नर तो अब आप क्या करें इसको पूरा मिक्सी में डाल लो थंडा होने के बाद रेखो ऐसे बिल्कुल पेस्ट सॉफ्ट पेस्ट क्रीमी हो जाने चाहिए रिमी पेस्ट बिल्कुल सॉफ्ट हो जाने के बाद आप इसे कड़ा डालें बिल्कुल थोड़ा सा मैंने किता डाला है शाहिए वाने राफ स्पून तो हम क्या करें यह पूरा इसमें पेस्ट इसमें पूरा डालें अभी मेरा मसाला बुन रहा है तब तक हम फिल्लिंग कर लेते हैं कद्दू है कद्दू जो बच्चे नहीं खाते उसको इंट्रस्टिं 5-6 तबहुत्दफीन क्रिट बहुत ही है उसमें अलुका मिक्षर भी पार ऑपनीर आज मैं ड़ालें इसमें और अलुका मिक्षर भी तों अर्ड वी मिक्षर देखो किता प्यार हो गया इसको हम पीछे की तरफ से भी देखो आगे की तरफ से भी देखो ऐसे ही मैं साभी का कर लोगी और इसको हम तावे पे बता हूँ जब भी आप सर्फ करने से पहले इसको आप ग्रिल करके या तावे पे फ्राइ करके वह ग्रेवी को ऊपर डाल होग मैं भी बताते हूं पहले में यह सब भी को फिल कर लेते हैं अच्छा प्रेस कर लेगा थोड़ा लीजिए यह देखो किते प्यारे होगी है मम्मी का मैजिक भी बहुत इंटरस्टिंग ली बच्छों को कैसे खिलाने का एक अदू अलब भी मम्मी का मैजिक उनहीं से हम लोग काफी को सीखते हैं संजीर कपू जी ब्रा हरपाल सिंग जी ऑल दे कुकिंग चैनल्स और फुड साफारी की जो अंग्रीज है वो भी पू भी और काफी चैनल्स है तेल्गू चैनल्स टैमिल चैनल्स काफी इंस्पारी होता है हम लोगों को तो कुकिंग चैनल्स बहुत अच्छ लगे थैंक्यू संजीर कपू जी इतने चैनल्स हैं बीजी रख एस्पेशली गर्ल्स के लिए आप ल चैनल्स काफी अच्छी हो गई है जब भी भी आप कुक करते हो यह देखो कि आप अपनी कर्ची बच्चों को बुताब कर्ची इसमें ना रखिए अगर सपूस कर्ची ऐसे रखिए और सदल्ली उठाट गरम हो जाएगा तो इसके लिए कर्ची को कभी भी एक प्लेट प्लेट रख दो और उधरी रख दो ताकि अपका हाथ नहीं सड़ेगा यह चोड़ी चोड़ी टिप्स है और यह अची का भून गया है मैं अभी आपको बताती हूं इसमें हम अभी मसाला भून गया है क्योंकि हमने अलड़ी तरी इसको कूप कर दिया था इसमें थोड़ी अगर आपको बनता है और थोड़ी सी लाल मिल्च टालेंगे ठीक हमने हरी मिल्च डाल यह मिल्च अलसो अनमक अलसो अकोड़ीं तेस्ट स्वादर मसार और थोड़ा सा इसको बुनेंगे पहले थोड़ा गया इसको पिर इसका मैजिक सच से सीक्रेट इसका रस्पी है अगर अगर आप इस मसाले में पॉभजी मसाला यूज करते हैं लेकिए यह रस्पी में मैंने कोई मसाला नहीं उस लेकिन अगर आप यह पावभाजी मसाले यूस करते हैं बर नीट्ट्टो बarta चिकन बंच गाएगा और कोई भी ग्रेवी मैं पनी डॉल्वय, गोबी डालो, कॉ बच्छ भी इवन कदू भी तो इसका में सीक्रेट है पाव भाजी मसाला और अब भी हम डालेंगे पाव भाजी मसाला तो फड़ा सा डालो इसमें आपने अपने वने राफ स्कून गाल देया है काफी लोग आजकर मीथा नेजी मांगे तो बेटर साइड इस इंकित सॉल्टी तो काफी जनने बोटल में आते हैं बटर चिकिन तो खाना बचनों मुठा नहीं इचा करते हैं इतनी ख्यारी ग्रेवी बन दी है इसके तो बटर सा और भूलेंगे इसकी कुछबू आना लग गई है अभी हम क्या करेंगे पहले तो दूर डालेंगे अब क्रीम नहीं भी है तो इंट्रीज दे क्वाटिटी ओफ मिल्क कभी क्रीम नहीं मिलती व्यांटीन जाए मुश्किल भी हो समगे तो आप अभी हम क्या करेंगे इसमें कफ्टूरी मेथि डालेंगे कफ्टूरी मेथि क्रूं नहीं दुन रखने के खाक न रखने तो आख अच्छा है कर्कमेथि फोड़ी सी डाली अप वन स्पून तस है और देखो नहीं अच्य पहले हम नमक शमक देख लेते हैं और कोई भी चीज सर्फ करने से पहले टेस्ट जू कीजिए और नमक शमक करते हैं बिल्कुल टेस्ट है थोड़ा नमक और नमक शमक डाल देते हैं बहुत बढ़िया है बिली में यह ग्रेवी सूप है खाओ याम कुछ भी आलो याम और अभी हम चलते हैं इस कोफ्टो को इस चलो अब हम ग्रिल करते हैं लोगी मुसलम के लिए इनको कैसे फ्राइद करना है थोड़ा सा गरम होगे अब यह थावा थोड़ा गरम होगे अब हम क्या करेंगे थोड़ा सा ओए डाल देंगे इसको शालो फ्रेजर से ग्रिलिंग करेंगे तो यह स्पैचुला भी बहुत अच्छा है अब हम क्या करेंगे एक एक को लेंगे देखो किता प्यारा है इसको इतरब देंगे कि मैंने अपको क्या कहा था कि हम की जो क्या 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 कंको का लाड़ से कद्धू है मिक्या लोकी है । औरये कैपसीकम है यह चीज़न को स्नाक्स बना के लावे सकते हो और सब्धी जैसे बनाथि इसको अब बेशन केसाफ पकोड़े बना के सोटें and क IKEBери जे बनाको ने हखना हो गी put remote कवे अधिल विल्टी को हो जाएं वोर्ण को ना जिए को प्राइ सब्राइब तो इसे अग्रतरकी स्टेक्त तरा क्या प्रूटी तला कया त्रीम ना तर प्रूट से में और सब्भी प्राइब करें जोबा सकते इसको पहले भी बनाकर रख सिप्ति हो, पर रीहीत कर सकते हो, स्नाक्स की तरह खा सकते हो, सबजी अभी इस पीउपर ग्रेवी डालेंगे, कितना इसी देगी वाँ, यह कैपसिकम कहा है, यह कैपसिकम, आपको अपने फ्रेंच को खिलाओं इसा प्यारा प्यारा वाँ प्रेवी को इसको स्लो करके तब तक में ग्रेवी को इसको प्रेट कर दते हैं, वाँ, उदर भू खो रहा है, अब यह अच्छी तरह हो गया है, अभी इसको क्या करो, देखो आप बबल्स भी आ रहे हैं, अभी आप इसको एक बॉल में ट्रांस्फर कर देती हूं, जो बनाना चाहते हैं, थोड़ा सा बटर डाल दीजिए, उनली सर्फ करने से पहले, और थोड़ा सा क्रीम उपर, क्यूंकि प्रेजेंटेशन बहुत जोरी है, अब थोड़ा सा क्रीम, रेखो, यूटिफल, अच्छा क्रीम, लगेगा नहीं बटर चिकन है, कोई और कोश, लोकी मसलम कोई कहीं नहीं सकता कि कद्दू की कोई चीज हम बना रहे हैं, कोई बिलिग कर सकता है, नो, नौस्ट इट आल, चलो, अब भी हम इसका सर्विं का बटाते हैं, तो देखो, जबी भी सर्व करना है, तो लोगों को क्या कहें, कि आप अपनी प्लेट लें, अपनी पहले एक टिकी डाले, उसके ऊपर ऐसे ग्रेवी डाले, और रोटी के साथ, गरम गरम रोटी के साथ, फुलका, परांथा, नौन, बटर नौन, और क्या चाहिए, कुछ भी खाये, तंदूरी रोटी, बटर नौन, वाट अब ब्यूतिफुल, इसके साथ रोटी खाओ, गर आपकी लाने का यह बहुत अच्छा तरीका है, यह मेरी फ्रेंड्स ने भी यह का था, चलो, तो यह है ग्रेवी आपके लिए, और यह खाने का स्टाइल, इसमें लोकी मुसलम है, ऐसे सर्व कीजिए, पर लोकी डाले, उसाथ में ग्रेवी रख दीजिए, जिसको चाहिए ह अगर लोकी लेंगे, ग्रेवी डालेंगे, यह आप फुलका खाएं, नॉन खाएं, कुछ भी सर्वेस लिए, यह आपके लिए, अच्छा लगा, कुछ भी डालेंगे, एंजोईगे, ग्रेवी सूपर्ब है,